ओम शांति आप सबको सहुगत है आपके यूट्यूब चैनल सीधा सोल्दृत्राइज विदिन में और आज हम 16 मार्च आज के दिन की श्री वर्दान के बारे में चर्चा करेंगे चाम परमपिता परमात्मा चाहते हैं कि हम एक रूह गुलाब के जैसे जो की कांटों के बीच में रहता है कांटे क्या है और रूह गुलाब का मतलब कि है इसको हम पैचानेंगे इस वर्दान में वैसे हम रहें हर सिचुईशन में तो देखें, बाबा कहते हैं, वर्दान के शीर्शक में, हदों से न्यारे रहे, हदे क्या होती हैं? मेरा तेरा लोब अहंकारा ना चोड़ी बातों में, कि योगी हद की बाते हो गई, तो हदों से न्यारे रहे, परमात्म प्यार का अनुभव करने वाले, जब हम हदों से न् का नभव करने वाले रूहानियत की खुश्बू से संपन भवा spiritual fragrance जैसे गुलाब का पुश्प जो गुलाब का फूल है जो रोज है काटों की बीच में रहते भी नियारा और खुश्बूदार रहता है जो गुलाब का फूल है अगर आप देखेंगे इसकी जो stem है उसमें आपको काटे दिखाए देते हैं मलब है तो गुलाब स्टेम में काटे हैं लेकिन फिर भी कैसे रहता है खुश भी दार रहता है तो आज हम ये काटा कैसो कहा रहे हैं काटे मतलब की चो आत्मा क्रोध का काटा, आंकार का काटा इर्षा गरिना का काटा, काम का काटा लगाते हैं वो आत्मा उसे हम कहा रहे हैं हम उनसे परे रह करके हम उन जैसे नहीं काटे नहीं हम किसी को क्रोध, आंकार, इर्षा, गरिना नहीं हम पवित्र ग्यान के द्वारा हम अच्छे सोच के दोड़ा, अच्छे कर्मों के दोड़ा हम औरों को सुखी रख रहे हैं, हमारे से खुश्बू मिल रही है औरों को, ना कि हम से पत्भू तो कांटों के कारण बिगड नहीं चाहते हैं, कौन? जो गुलाब का फुश्ब कांटों के बीच में रहते हैं, भी न्यारे और खुश्बूदार रहते हैं कांटों के कारण बिगड नहीं जाते हैं, यह नहीं कि किसे ने आपको करोध के तो आपने भी करोध करती है किसी ने आप इसे बदला ले तो आपने भी बदला ले दिया, तो आप गुलाब तो नहीं, आप फिर से काटे बन गए, जैसे रूह गुलाब जो सर्व हदों से वा देह से न्यारे हैं, रूह गुलाब कौन हो गए? जो हदों से और देह से न्यारे हैं, कि मेरा तेरा, मेरी च वे रुहानियत की खुजबू से संपन रहते हैं, इस कल्यूग में तो कांटे लगाने वाले बहुत लोग हैं, सिचुएशन बहुत सारी आती हैं, तो उनको किसी भी प्रभाब में आते हैं, उनको कोई असर ने पढ़ता, वो कांटो जैसे नहीं होते हैं, ऐसी खुजबूद आत्माएं बाप केवा ब्रामन परिवार के प्यारे बन जाते हैं, तो ऐसे अगर हमारे इंदे कॉलिटी जो कि हम डेवलप करते हैं, तो हम परमात्मा के प्यारे, और ब्रामन परिवार में ब्रह्मकुमारी में जो भी आत्माएं, जो परमात्मा को फॉलो कर रही हैं, और प्रमात्मा प्यार अखूट है, कभी कम नहीं हो सकता, कभी घट नहीं सकता, इतना है जो सभी को प्राप्त हो सकता है, लेकिन उसे प्राप्त करने की विदी है न्यारा बनना, जैसे काटों से न्यारा है, फूल उपर है, यह निकि काटों के बीच में है, उसे न्यारा है, उन जो कि आप 70s प्रमकुमारी का कोर्स करके इस ग्यान को समझ सकते हैं, इसके जात में, ओम शान्ती.